स्वागत है आप सभी का tech study ITI YouTube channel पर। तो जो पढ़ाया आज पेपर में वही आया और मुझे तो बहुत खुशी हो रही कि हमारे चैनल से जितने बच्चों ने स्टडी की, अप्रॉक्स साठ हज़ार से ऊपर बच्चों ने ये वीडियो देखा था एग्जाम से पहले जो हमने बनाया था। और आपको जितनी खुशी हो रही होगी आपका पेपर अच्छा होने की, उससे ज़्यादा हमको खुशी हो रही है कि आप लोगों का पेपर अच्छा हुआ अगर आपने यहाँ से स्टडी की थी तो। तो फ़र्स्ट ईयर या सेकेंड ईयर में जो हमने पढ़ाया था उसी में से आया, ऐसा कुछ नहीं हमने सिर्फ यही बताया था, हमने आपको एडिशनल कुछ चीज़ें भी बताई थी और वो आपको एग्जैक्ट मिला होगा। तो आंसर की अगर देखें तो फ़र्स्ट ईयर का आज का पेपर यही था, जो कि पेपर रिपीट हो गया था, जिसको पेपर आउट होना नहीं कहेंगे, पेपर रिपीट होकर आ गया था। ऐसा कई बार होता है पेपर रिपीट हो जाता है। तो I hope paper सभी का अच्छा हुआ होगा। और सेकेंड हाफ में जो सेकेंड ईयर का एग्जाम हुआ उसमें उसकी भी आंसर की हम इसी में दिखाएंगे। फ़र्स्ट ईयर की आंसर की है, आप देख सकते हैं। अगर आपने पुराना वीडियो नहीं देखा था, आप खुद से करके आए तब भी आप मैच कर सकते हैं कि आपका वीडियो आपने जो बनाया वो कैसा है। तो आप लोग कमेंट करके ज़रूर बताइएगा कि किसका किसका पेपर बहुत अच्छा हुआ, कि किसने किसने पूरा जो है फिफ्टी मार्क्स का जो क्वेश्चन था हंड्रेड परसेंट अटेंड किया है। तो यहाँ पे पहला क्वेश्चन था आपका स्क्राइबर आपको बनाना था। स्क्राइबर आप सभी ने बना दिया होगा, हमने पहले ही बताया था आपको साफ़ सुथरा बनाना है, साथ में आपको नॉमिनेशन जो नाम देना वो नाम ज़रूर लिखना है। साथ ही दूसरा क्वेश्चन था आपका centre punch, centre punch sixty degree लिख के आया था ऑलरेडी, तो आपने सिक्सटी डिग्री पे ही बनाया होगा इस तरह लिख के। तीसरे क्वेश्चन की बात करें तो ये हमने कुछ सिंबल्स बताए थे, ये सब तो नहीं आए थे I think आपके, फिर भी आपके लिए बेनिफिशियल थे। ये इलिप्स, ये आप सभी का आया था, फोर सेंटर मेथड से ही बनाने को आया था, एट्टी एंड फोर्टी में ही आया था। तो I hope ये भी आप लोगों ने बना लिया होगा और सभी ने इसको भी अच्छे से किया होगा। फिर आपका था डायमेंशनिंग का, हमने इसमें बताया था आपको अलाइंड सिस्टम और यूनिडायरेक्शनल सिस्टम क्या क्या है। तो अलाइंड सिस्टम में डायमेंशंस लिखी हुई हैं, ये आपने किया होगा कि इधर से और इधर से हम क्या करें, डायमेंशंस को सीधा पढ़ें, उसको अलाइंड सिस्टम बोलते हैं। अगर सारी डायमेंशन क्या हो, बीच में लाइन को ब्रेक करके लिखा जाए और सिर्फ आप नीचे से सीधा पढ़ें तो उसको हम बोलते हैं एक दिशी यानी यूनिडायरेक्शनल सिस्टम। तो ये अलाइंड सिस्टम में इनकी डायमेंशन दिखानी थी, ये भी आप लोगों ने अच्छे से दिखा दिया होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन था आपका प्रोजेक्शन का, जो आपको ऑब्जेक्ट मिला हुआ था इसका आपको थर्ड एंगल में प्रोजेक्शन बनाना था। तो ये था आपका फ्रंट व्यू, ये था टॉप व्यू और ये साइड व्यू आपने इस तरह से बनाए होंगे। फ्रंट व्यू आप देखेंगे तो इस तरह की आपकी आएगी। तो आप मिलान कर सकते हैं, अगर आपने बनाया है सही बनाया तो भी आप बहुत अच्छी बात है, अगर आपने नहीं देखा था वीडियो उसके बाद भी आप अच्छे से करके आए हैं तो आप यहाँ से मिलान कर सकते हैं अपना कि आपने सब कुछ प्रॉपर सही तरीके से दिखाया था या नहीं। इसके साथ ही साथ हमने कुछ क्वेश्चंस एक्स्ट्रा दिए थे जो कि नहीं आए, लेकिन जो क्वेश्चंस इसमें थे वो आए एटलीस्ट आप सभी के लिए। अभी हम इसी में आपको दिखा देते हैं कि हाँ, ये जो था आपका, ये इस तरह से आप सभी ने नाम भी लिख दिया होगा। तो अभी जल्दी ही चैनल पे हम आ, इस, इस वीडियो के बाद ही आपको मिल जाएगा जो कल आपका ट्रेड प्रैक्टिकल है। ट्रेड प्रैक्टिकल का भी हम वीडियो बना रहे हैं फ़र्स्ट ईयर के, चार से पाँच ट्रेड का जो है, जो कॉमन ट्रेड्स हैं उनके हम ट्रेड प्रैक्टिकल के वीडियो बना देंगे। हमारे पास ऑलरेडी मॉडल पेपर्स उनके हैं।
वो आप लोग देख लीजिएगा। कल आपका प्रैक्टिकल का एग्जाम है तो हम उम्मीद करेंगे वो भी आपका बहुत अच्छा हो। और ये ड्राइंग का पेपर आप सभी का बहुत अच्छा हुआ होगा। तो ये answer key है, ये आप यहाँ से देख सकते हैं पूरी तरह से। टेलीग्राम चैनल पे भी आप लोग जुड़ जाइए, वहाँ पे भी हम पेपर्स के pdf और जो भी अपडेट आती है वो डालते रहते हैं। Tech Study ITI आप सर्च करेंगे टेलीग्राम पे तो आपको चैनल का लिंक मिल जाएगा, वहाँ से आप उस ग्रुप को ज्वाइन कर लीजिएगा, चैनल को ज्वाइन कर लीजिएगा, तो उस पर भी आपको रेगुलर अपडेट मिलती रहेगी। डिस्क्रिप्शन में भी हमने लिंक डाल दिया टेलीग्राम चैनल का, तो वहाँ से भी आप लोग ज्वाइन कर लीजिएगा। Thank you very much. Channel पर सब्सक्राइब नहीं किया अभी तक तो सब्सक्राइब कर लीजिए, वीडियो को लाइक करना मत भूलिएगा। Thank you.